चर्चा को आगे बढ़ाता हूँ। भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता आलोक वर्मा मेरे साथ मौजूद हैं। आलोक जी, तीन तारीख को काउंटिंग हो गई। जनता ये जानना चाहती है कि उनके राज्यों में मुख्यमंत्री कौन होंगे। आपको इतना समय क्यों लग रहा है? क्या कोई समस्या है आपके यहाँ?
ब्रजेश भाई, जब जीत बड़ी होती है तो ज़िम्मेदारी भी बड़ी होती है। पिछली बार हमें छत्तीसगढ़ में जो वोट मिला था, इस बार तेरह फ़ीसदी ज़्यादा वोट हमको वहाँ पर मिला। MadhyaPradesh में हम तकरीबन सात फ़ीसदी ज़्यादा वोट पिछली बार से हमें मिला। MadhyaPradesh में भी तीन फ़ीसदी से से ज़्यादा हमें वोट दूसरे पिछली बार जो मिला था उससे मिला। तो ज़ाहिर सी बात है कि हम एक अच्छा बेहतरीन मुख्यमंत्री वहाँ देना चाहेंगे। मोदी जी की जो गारंटी है, मोदी की जो गारंटी है, वो ऐसा मुख्यमंत्री जो वहाँ के सपनों को पूरा कर सके, वहाँ के ख्वाबों में रंग भर सके, ऐसा मुख्यमंत्री हम वहाँ देना चाहेंगे। पर्यवेक्षक तय कर दिए गए हैं, अपने अपने इलाकों में जाएंगे, मनों की मन जो हैं विधायकों के, उनके मनों की थाह लेंगे। दिल्ली क्या चाहता है ये भी बताएंगे और एक नाम तय होगा। मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है, एक या दो दिन में नाम भी सामने आ जाएंगे कि MadhyaPradesh का मुख्यमंत्री कौन होगा, राजस्थान में कौन आएगा, छत्तीसगढ़ का मुख्यमंत्री कौन होगा।
ओके, बड़ी चर्चा है कि नेतृत्व में परिवर्तन किया जाएगा और नए लोगों को मौका दिया जाएगा।
देखिए, हम लोग बहुत जल्दी और आपाधा
अब जिस तरह से पर्यवेक्षकों की सूची बनी है उससे तो यही प्रतीत होता है।
देखिए, विधायक चुने गए हैं, बहुत सारे नए विधायक भी होंगे, वो क्या चाहते हैं उनके मनों को भी जानना ज़रूरी है। दिल्ली हो सकता है किसी नज़र से देखता हो, हमारे प्रधानमंत्री जी किसी नज़र से किसी नेता को देखते हो।
कौन पार्टी है भाई साहब जो इस समय विधायकों की सुनना चाहती है? इस समय कोई सुनेगा?
नहीं, भारतीय जनता पार्टी, भारतीय, देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो विधायकों की भी सुनना चाहती है, सांसदों की भी सुनना चाहती है। एक ऐसी पार्टी है जो जमीन पर उतर के लोगों की बात करती है, लोगों की सुनती है।
तो आप बताइए कि आप कब तक मुख्यमंत्री घोषित कर देंगे इन तीन राज्यों में?
अगर हमें लोगों का सपना पूरा करना होगा तो निश्चित रूप से लोगों को सुनना होगा। बता दिया मैंने, एक या दो दिन मुझे लगता है कि आपको इंतजार करना पड़ेगा, एक दो दिन में आपके, आपके सामने नाम आ जाएंगे सारे।
कोई गुटबाजी है राजस्थान में?
नहीं, कहीं कोई गुटबाजी नहीं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी में गुटबाजी की कोई जगह नहीं है, यही तो एक पहचान है भारतीय जनता पार्टी की। हमने हमारे बारह सांसद जो है हमने भेजे चुनाव लड़ने के लिए छत्तीसगढ़ में, MadhyaPradesh में, राजस्थान में। कोई और पार्टी होती तो हंगामा मच गया होता, लेकिन ये हमारी पार्टी की परंपरा का हिस्सा है कि हमें जो जिम्मेदारी मिलती है हम उसे पूरा करते हैं।
Thank you आलोक जी, शुक्रिया।
सांसद के तौर पे और मंत्री के तौर पे जो जिम्मेदारी जिनको मिली और विधायक के तौर पे जो जिम्मेदारी मिली, इसके बाद भी उनको कोई जिम्मेदारी मिलेगी तो वो पूरी करेंगे। ये भारतीय जनता पार्टी की परंपरा का हिस्सा है।
Thank you.